हे विनर्स, इस वीडियो में जो पावरफुल साइंटिफिक चीजें आपके साथ शेयर करूंगा उससे गारंटीड weight loss तो होगा ही होगा, आपके शरीर का फैट मोम की तरह पिघल जाएगा, बहुत सी बीमारियां ठीक होने लगेंगी। और अगर इन सभी चीजों को आपने रेगुलरली फॉलो किया तो एक सस्टेनेबल weight loss जर्नी पर आगे बढ़ेंगे आप, यानी कि वो जो weight loss कम होगा वो बहुत जल्दी से वापस से बढ़ेगा भी नहीं। और हाँ, वीडियो पूरा देखना अगर आप अपनी weight loss या फैट लॉस जर्नी को लेकर के सीरियस हो। तो सबसे पहला और सबसे पावरफुल पॉइंट आपके साथ शेयर करता हूं, जिसने सैकड़ों हजारों नहीं बल्कि लाखों लोगों की जिंदगी में से न सिर्फ weight loss किया बल्कि कई तरह की बीमारियों को खत्म किया है। यह है खाने को अपने मुंह में पानी बना करके खाना। अब उससे एक तो आपका जो डाइजेशन का प्रोसेस है, जो पेट में जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिलीज होना है उसको खाने को ब्रेक डाउन करने के लिए, उसका काम आपने पहले ही आसान कर दिया। कहीं ना कहीं उस पचने के प्रोसेस में बहुत ज्यादा समय लेता और उसमें से कुछ पचता कुछ नहीं पचता, आपकी इंटेस्टाइन्स में चिपकता, कहीं टॉक्सिन्स बन के इकट्ठा होता, फैट के रूप में डिपॉजिट होता, उसके होने के चांसेस न के बराबर रह जाते हैं। दूसरा, जब खाने को आप मुंह में बहुत अच्छे से काफी देर तक चबाते हैं, यानी कि वो पानी की तरह बन जाए, तो आपके मुंह में एक सलाइवा होता है, लार। ये सबसे पावरफुल डाइजेस्टिव जूस होता है और जितना ज्यादा ये जूस आपके खाने में मिलकर पेट में जाएगा उतना ज्यादा आपके खाने से एनर्जी एक्सट्रैक्ट करने में आपकी बॉडी को आसानी होगी और उसको डाइजेस्ट करने में भी। और इससे एक बहुत पावरफुल चीज और होगी कि आप ओवर ईटिंग से भी बच जाओगे, एक्सेस ईटिंग से। पूरी दुनिया की भागदौड़ में अपने आप को थोड़ा सा समय दे दो, 20-25 मिनट आराम से खाने को खाने पर लगाओ, जिंदगी बदल जाएगी। और हाँ, एक टिप भी दे देता हूं कि weight loss करने के लिए खाना छोड़ना साइंस के हिसाब से भी और आयुर्वेद के हिसाब से भी एक बहुत गलत प्रैक्टिस है। लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ ये शेयर भी किया था। इसलिए कभी भी weight loss के लिए खाना मत छोड़िए। हाँ, उपवास करना इस कैटेगरी में नहीं आता क्योंकि वो आपकी बॉडी को हीलिंग देता है, लेकिन क्रॉनिक लगातार 10 दिन, 20 दिन, 50 दिन, 100 दिन हम कहते हैं कि नहीं मैं तो इतनी रोटी खाऊंगा, आधी रोटी खाऊंगा या थोड़ा सा खाऊंगा, ये चीज हमें weight loss नहीं दे रही होती, ये चीज हमें कमजोरी दे रही होती है, हमारे शरीर को वीक बनाती है। तो उपवास कीजिए जो आपकी बॉडी को हीलिंग देता है, बल्कि ऐसा नहीं कीजिए कि 10, 15, 20, 50 दिन तक लगातार जो है मैं अपनी बॉडी को उतनी कैलोरीज ना दूं जितनी हमारी बॉडी को चाहिए। दूसरा weight loss का दुनिया का सबसे सेकंड बेस्ट पावरफुल तरीका है इंटरमिटेंट फास्टिंग, यानी कि उपवास करना। नाम थोड़ा नया है लेकिन हमारे लिए सदियों पुरानी चीज है। ये उपवास है कि आप सूर्यास्त होने से पहले जो है खाना खा लीजिए और अगले दिन सूर्य उदय होने के बाद खाना खाइए। कहने का मतलब है कि अपने खाने की जो विंडो है वहां पर 16 घंटे का गैप जरूर दीजिए, और वो खाना जिसका पचने का एक टाइम है, कोई खाना 8 घंटे में पच रहा है, कोई 10 घंटे में, कोई 20 घंटे में, कोई 24 घंटे में। तो अभी हमारा पिछला ही खाना नहीं पचा था, हमने ऊपर से और डाल दिया, वो टॉक्सिन्स क्रिएट कर रहा है, बीमारियां पैदा कर रहा है। सिर्फ मोटापा हमको दिखता है शरीर के ऊपर, लेकिन अंदर अंदर वो कई जगह पर नुकसान पहुंचा रहा है, डिपॉजिट हो रहा है। टॉक्सिन्स वाले वीडियो में आपको बहुत अच्छे से मैंने ये क्लियर किया था।
तो 16 घंटे की एक विंडो सेट कीजिए कि इस दौरान आप कुछ नहीं खाएंगे। ये एक नॉर्मल रूटीन था हमारे एंसेस्टर्स का, जो इसी तरीके से खाना खाते थे और बाकी के टाइम अपने शरीर को रेस्ट देते थे ताकि हमारा शरीर एक रिपेयरिंग मैकेनिज्म में जा सके, ऑटोफेजी कर सके और हमारी शरीर को <laughs> सॉरी हमारे शरीर को हीलिंग और पावरफुल एनर्जी इफेक्ट्स दे सके। तो थर्ड पॉइंट मैं आपको बताऊंगा कि हमको कुछ चीजें छोड़नी है अगर हम एक्चुअल में फैट लॉस करना चाहते हैं और अपनी एनर्जी को बकायदा मेंटेन रखना चाहते हैं, और ऐसा भी करें ताकि हमारी बॉडी का वो फैट, वो वेट जल्दी से वापस ना आए। तो सबसे पहली चीज जिसको आपको छोड़ना है वो है वाइट पॉइजन। जी हाँ, ये है रिफाइंड शुगर, जो हमारे घर में चीनी होती है। ऐसा कहा जाता है कि कोकीन के बाद जो सबसे ज्यादा हाईली एडिक्टिव चीज है ना, वो शुगर है, वो मीठा है। इस मीठे के अंदर, स्पेसिफिकली चीनी के अंदर किसी तरह का कोई मिनरल नहीं है, कोई विटामिन नहीं है, कोई न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी को नहीं दे रही, फाइबर नहीं दे रही, एनर्जी कुछ नहीं दे रही है हमारी बॉडी को। ये सिर्फ और सिर्फ हमारी बॉडी को नुकसान ही पहुंचा रही है। शुगर की क्रेविंग्स को कम करने के लिए आप फ्रूट्स खाइए, जैसे कि नाशपाती हो गई, जैसे कि आपका सेब हो गया, जैसे बहुत सारी बेरीज हो गई, किसी भी तरह की बेरी हो, रास्पबेरी हो, ब्लूबेरी हो, ब्लैकबेरी हो, स्ट्रॉबेरी हो, इन सब के अंदर आपको भरपूर मात्रा में एनर्जी मिलती है, आपकी बॉडी को ये फुल कर देती है बहुत जल्दी, और आपके मीठे की क्रेविंग जो होती है ना, मीठा खाने की, वो भी कम होगी। तो कोशिश करो my dear friend कि ये चीनी का त्याग आप अपनी जिंदगी से कर दो। इसकी जगह अगर आप यूज करो, मैं मैं देसी खांड को यूज करता हूँ, बहुत ईजिली मिल जाता है। जो चीजें मैं बता रहा हूँ इसके लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, अगर आपको आपके आसपास के लोकल स्टोर से मिलती है बहुत बढ़िया, नहीं तो मैं लिंक्स दे दूंगा ताकि लोगों को बाय करने में आसानी हो। देसी खांड लीजिए। अगर आपको टेस्ट का कोई इशू नहीं है तो जो ऑर्गेनिक जैगरी पाउडर आता है यानी शक्कर आती है, उस शक्कर को कंज्यूम कीजिए। अगर फिर भी इन दोनों में आपको समस्या है या महंगी लगती है तो मिश्री को कंज्यूम कीजिए। वो भी वो मिश्री नहीं जो क्रिस्टल फॉर्म में आती है, वो चीनी जैसी है, वो मिश्री जो कि पत्थर जैसी होती है जिसके अंदर धागा लगा होता है, उस मिश्री को कंज्यूम कीजिए। और यकीन मानना आप ढूंढोगे इस वीडियो को दोबारा लाइक करने के लिए। अगर आपने सिर्फ सात दिन तक इन चीजों को फॉलो किया, स्पेसिफिकली अगर आपने शुगर इंटेक अपनी जिंदगी से कम कर दिया, तो आप देखोगे चमत्कार होने लगेगा, आपकी एनर्जी हाई होगी। देसी खांड यूज करो, कोई एनर्जी कम नहीं होगी, शुगर कम नहीं होगी। मिश्री यूज करो, जैगरी यूज करो, गुड़ यूज करो, जैगरी पाउडर यूज करो यानी शक्कर को यूज करो, और जो भी इनके बेस्ट अवेलेबल लिंक्स होते हैं मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। एक और चीज, शुगर छोड़ने के साथ साथ आपको जो स्नैकिंग और मंचिंग की हैबिट है ना, इसको भी छोड़ना चाहिए या थोड़ा सा इसका रूप बदल देना चाहिए। कई बार जब आपको लगता है कि कुछ खा लेते हैं, स्नैकिंग कर लेते हैं, बीच में कुछ you know मुंह मार लेते हैं इधर उधर, उस टाइम पर एक्चुअल में आपकी बॉडी को भूख नहीं लगी होती, या तो आप बोर हो रहे होते हैं या फिर आपकी बॉडी को पानी की रिक्वायरमेंट होती है।
पुराने टाइम में हमारे एंसेस्टर्स को जब भूख लगती थी तो उस टाइम पर फ्रूट खाते थे जिसमें सत्तर परसेंट पानी होता था। तो हमारी बॉडी ने खाने को भी पीने से एसोसिएट कर लिया हुआ है, यानी उसको भूख लगती है तो एक्चुअल में उसको खाना नहीं चाहिए होता, बल्कि वो वाटर लेवल को क्रेव कर रही होती है। तो पानी पीजिए या कोई फ्रूट खाइए, आप देखेंगे आपकी क्रेविंग्स कम होने लगेंगी। और जिनको मसालेदार या कुछ ऐसा खाने की क्रेविंग होती है उनको बड़ी एक ब्यूटीफुल सी सलाह देता हूं कि आप अपने पास चने रखिए। चने जो भुने हुए छोले होते हैं उनका छिलका उतार करके आप उसको खाइए। एक तो आपकी वो क्रेविंग्स जो है बिल्कुल खत्म हो जाएंगी दो तीन दिन के अंदर, और दूसरा ये आपको हाई प्रोटीन देगा, और प्रोटीन बहुत जरूरी कंपोनेंट होता है अगर हम weight loss करना चाहते हैं तो। तो दिन में आप दो मुट्ठी भर के चने बड़ी आराम से खा सकते हैं। तो जब भी आपको स्नैकिंग का मन करे थोड़े से दस पंद्रह बीस दाने चने के छिलका उतार करके लीजिए, उनको अच्छे से चबा करके खाओ, प्रोटीन भी मिलेगा, फैट लॉस भी होगा, एनर्जी भी बढ़ेगी और चेहरे के ऊपर ग्लो भी आएगा। तीसरी चीज जो आपको छोड़ देनी है वो है नमक। जी हाँ, आपके अंदर जो वेट आपको लग रहा है ना कि बढ़ा हुआ है, ये एक्चुअल में कई बार वेट नहीं होता, ये वाटर रिटेंशन होता है। नमक ज्यादा लेने के कारण हमारी बॉडी वाटर को रिटेन कर लेती है हमारी बॉडी के अंदर। इसीलिए आप देखेंगे कि हमारे एंसेस्टर्स ने ऐसे बहुत सारे उपवास बनाए थे, व्रत बनाए थे, जिसमें कि किसी एक दिन हम लोग बिना नमक का खाना खाते थे, और वो नमक ना खा करके हमारी बॉडी से एक्सेसिव फैट, ये जो वाटर रिटेंशन हो रखा होता है, ये हमारी बॉडी से निकल जाता है। तो पहली बात तो ये कि ये सोडियम का इंटेक हम बहुत ज्यादा कर रहे हैं, इसको थोड़ा सा कम कीजिए। कोशिश कीजिए कि पिंक हिमालयन सॉल्ट अगर आपको मिल जाए आपके आसपास की किसी शॉप से, उसको यूज कीजिए, जिसको सेंधा नमक भी कहा जाता है। उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। और कभी भी ऊपर से स्प्रिंकल करके नमक मत खाइए। वो जो नमक है सोडियम वाला स्पेसिफिकली, उसको तो बिल्कुल स्प्रिंकल करके मत खाओ, वो पका हुआ नहीं है, वो बड़ी दिक्कत बॉडी में क्रिएट कर रहा है। हाई बीपी के पेशेंट्स को सबसे ज्यादा मतलब पेशेंट बनाने का काम ये नमक जो है कर रहा है। अगर आपको फिर भी खाना है तो वो पिंक हिमालयन सॉल्ट या सेंधा नमक जो है उसको स्प्रिंकल करके अपने खाने पर आप खा सकते हैं। कोशिश कीजिए रात के खाने में नमक कम से कम हो। अगर आपको लो बीपी की प्रॉब्लम रहती है तो आप नमक का इंटेक कर सकते हैं, क्योंकि उस कंडीशन में हमको सोडियम थोड़ा ज्यादा चाहिए होता है बॉडी के अंदर, या जिसको सोडियम लेवल लो होते हो। अदरवाइज एक आम इंसान को इतना नमक नहीं खाना जितना हम खा लेते हैं। नमक के बाद जिस चीज को आपको छोड़ना है वो है फ्राइड फूड। फ्राइड फूड सिर्फ तोंद नहीं बढ़ा रहा, सिर्फ तोंद नहीं बढ़ा रहा, बल्कि 970 तरह की बीमारियों को जन्म दे रहा है फ्राइड फूड। कोशिश कीजिए जो बाहर का फ्राइड है उसको तो बिल्कुल मत खाइए, क्योंकि पता नहीं कब का ऑयल है, कितनी बार उसको, कितनी बार उसके अंदर वो जो है खाने को फ्राई किया गया है, पकौड़ों को फ्राई किया गया है, और एक बार यूज करने के बाद ये तेल टॉक्सिक हो जाता है। और वहीं बाहर के वो जो लोग होते हैं वो एक बार यूज करने के बाद इसको फेंक नहीं देते, बार बार उसी के अंदर फ्राई करते रहते हैं, तो वो टॉक्सिन्स को हम इंटेक कर रहे हैं साथ में उस गंदे तेल के साथ, और कितनी कैलोरीज हमारी बॉडी के अंदर जा रही हैं उसका कोई हिसाब ही नहीं है। तो अगर आपको इन चीजों की क्रेविंग होती हो, बाहर का चटपटा मसालेदार फ्राइड खाने का मन करता हो, तो बहुत सिंपल सा मेरा तरीका फॉलो कर लो कि मुट्ठी भर चने अपने पास रखो, उनको खाओ, आपकी क्रेविंग्स खत्म हो जाएंगी, जिंदगी बड़ी लाइट हो जाएगी, मजेदार हो जाएगी। और आखिरी चीज जिसको आपको छोड़ना है यह है पैकेज्ड फूड।
किसी भी तरह की चीज अगर आपको पैकेट में बंद हुई हुई मिलती है उसको जितना हो सकता है अवॉइड करो। जो बनी हुई है, बन, बन चुकी है, रेडी टू ईट जो पैकेट में है ना, उसको जितना हो सकता है अवॉइड कीजिए, क्योंकि एक तो उसके अंदर डेफिनेटली प्रिजर्वेटिव्स होंगे जो हमारी बॉडी स्वीकार नहीं करती है। दूसरा, उसके अंदर जो पैकेट के अंदर चिप्स हैं या जो पैकेट के अंदर या जो भी चीज है उसके अंदर बहुत हाई अमाउंट में सोडियम क्लोराइड यानी कि वो नमक जो है बड़ी भारी मात्रा में होगा, कभी जिंदगी में weight loss नहीं होने देगा। तीसरा, अगर वो नमक नहीं है तो उसके अंदर बहुत हैवी अमाउंट में शुगर होगी, चाहे वो चॉकलेट है या कोई भी चीज है। ये मीठा जहर है, जिंदगी से निकाल दो। ये जितनी कोल्ड ड्रिंक्स, ये जितनी बॉटल्स भर भर के हम पी रहे हैं, ये हमारी जिंदगी को नुकसान पहुंचा रही हैं। श्री राजीव दीक्षित जी बोला करते थे कि ये कोल्ड ड्रिंक्स नहीं है बल्कि ये टॉयलेट क्लीनर्स हैं। अगर थोड़ी देर के लिए इस कोल्ड ड्रिंक को उबाला जाए तो आप देखोगे इसके अंदर से सिर्फ और सिर्फ शुगर सिरप निकलता है और टेस्ट डाला होता है और कुछ भी नहीं होता, गैस ऐड की होती है जो हमारी बॉडी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। और अगर यकीन ना हो तो एक काम करना, कभी कोल्ड ड्रिंक पीते हुए उसके दो ड्रॉप्स जमीन पर गिर देना, उसके बाद पैर रख करके उसके पास उसके ऊपर चलना, आप देखोगे ऐसा ग्लू भी नहीं चिपकेगी जैसा आपका पैर चिपकने लगेगा। इतनी चीनी भयंकर इनके अंदर होती है, खतरनाक तरीके से हमारी बॉडी को खा रही हैं ये चीजें। ये जितने पैकेट के अंदर ये जो भरी हुई हवा है, <laughs> मतलब थोड़े से चिप्स भी हैं, <laughs> ये बिल्कुल मत दो यार। फिफ्थ पॉइंट, अगर आप weight loss करना चाहते हैं तो आपको आपकी बॉडी से थोड़ा सा पसीना जरूर निकालना चाहिए। अब जब भी ऐसी बात होती है तो लोगों को एक तो आलस बहुत आता है, दूसरा उनको लगता है मेरे पास समय नहीं है, तीसरा उनको एक ही चीज याद आती है वो है दौड़ना, कि भागो दौड़ो दौड़ लगाओ। बिल्कुल भी नहीं, दौड़ने से भी बहुत पावरफुल चीज है ब्रिस्क वॉकिंग, यानी आप तेज तेज अगर चलते हैं तो वो आपके लिए एक बहुत अच्छी कार्डियो एक्सरसाइज है। दूसरा, आप कोशिश कीजिए कि आप साइकिलिंग कीजिए। तीसरा, कोशिश कीजिए स्विमिंग कीजिए। अगर ये कुछ नहीं कर सकते तो दुनिया के सबसे पावरफुल और आसान तरीका आपको बताता हूं, ये है योगा करना। दो प्राणायाम, पहला कपालभाति। आपको याद है इस वीडियो में मैंने आपके साथ कपालभाति शेयर किया था और यहां पर कमेंट्स में पढ़िएगा कितने लोग बता रहे हैं कि कपालभाति से चेहरा चमकने लगा है। न सिर्फ आपका चेहरा चमकाएगा, आपके शरीर से रोगों को दूर करेगा, आपकी पेट की चर्बी को पिघला करके रख देगा। एक मिनट से शुरू करो, पांच मिनट तक लेकर के जाओ। रोज सुबह खाली पेट कपालभाति करो, अनुलोम विलोम करो इसके साथ। और अगर आप सिर्फ अपनी जिंदगी के, अपनी हेल्थ के लिए, weight loss के लिए दो मिनट निकाल सके ना, तो सूर्य नमस्कार जरूर कीजिए। इसके अंदर बहुत सारी एक्सरसाइजेज हैं। इनफैक्ट यूं कहूं कि पूरा का पूरा योग एक सूर्य नमस्कार के अंदर समाया हुआ है। हर प्रकार का जो एंगल है बॉडी यहां पर क्रिएट कर लेती है, बॉडी के हर पार्ट पर स्टिमुलस जाता है, एक प्रेशर जाता है, जिससे कि बॉडी का हर पार्ट रेगुलेटेड रहता है। नेक्स्ट, आपको अपने मेटाबॉलिज्म को किक इन करना है, किक स्टार्ट करना है। बहुत से लोगों का फैट गेन करने का कारण या वेट गेन करने का कारण या सुस्ती और आलस का कारण यह है कि उनका मेटाबॉलिज्म का प्रोसेस ठीक से नहीं चल रहा है, ये प्रक्रिया ठीक से नहीं चल रही है। और जिसका मेटाबॉलिज्म वीक होगा, आप देखेंगे कि उसको गट रिलेटेड बहुत इश्यूज होने लगेंगे, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स होंगी, एसिडिटी होगी, हाइपर एसिडिटी होगी, कईयों को आईबीएस हो जाएगा और कईयों को तो यूरिनरी ट्रैक्ट में इंफेक्शन जो है वो हो जाता है। तो अपने मेटाबॉलिज्म को ठीक करने के लिए सबसे पहले तो सुबह जो आपने कपालभाति किया, पावरफुल, एक चीज पर नहीं आपकी पूरी बॉडी पर कपालभाति काम करता है। उसके साथ कोशिश कीजिए कि सुबह उठने के बाद सबसे पहले आप नींबू पानी पीजिए। और अगर आप कोई इसमें से चीज को यूज नहीं करना चाहते और आप चाहते हैं कि आपका मेटाबॉलिज्म फिर भी बढ़िया हो, तो आप विटामिन डी आपकी बॉडी में अगर प्रॉपर मात्रा में हुआ तो आपकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म बहुत बढ़िया तरीके से बूस्ट हो जाएगा, खाना पचेगा, पेट की सारी दिक्कतें खत्म और चेहरे पे जो चमक आएगी वो अलग से। ये है कि आप सन बेदिंग कीजिए, धूप को सोक कीजिए कम से कम 10 मिनट के लिए। लेकिन ये गलती मत करना कि जब धूप पूरी प्रचंड हो, you know 12 1 2 बजे हो तो आप उस धूप को सोक कर रहे हैं, ऐसा कम कीजिए। कोशिश कीजिए कि जो सुबह की धूप, सबसे पहली धूप जो आपको 10-15 मिनट की अगर मिल जाए तो उसको जरूर लीजिए। तो दिक्कत यहां पर कुछ हैवी खाने की नहीं है, बहुत से लोग बहुत भारी खा रहे होते हैं, पच जाता है। क्यों? क्योंकि उनका मेटाबॉलिज्म जो है, मेटाबॉलिज्म का जो प्रोसेस है वो बहुत अच्छा और बहुत हाई तरीके से चल रहा होता है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग 10-10 20-20 रोटी खा जाते हैं, लेकिन वो मेहनत करते हैं, जिम में जाकर शरीर तोड़ते हैं, कसरत करते हैं, आसन करते हैं, या फिर खेत के अंदर काम करने वाले लोगों को आप देखोगे कि हैवी अच्छी डाइट होती है और उससे उनको कोई नुकसान नहीं हो रहा होता, क्योंकि उनका मेटाबॉलिज्म हाई है, उनकी बॉडी के अंदर ये सब कुछ पच रहा है। लेकिन हम सारा दिन चेयर पर बैठे, सोफे पर बैठे, हम अपने मेटाबॉलिज्म को हाई नहीं करते। इसके लिए मैंने पहले भी बोला, कार्डियो थोड़ा सा जरूर कीजिए, बॉडी की मूवमेंट कीजिए, तशरीफ जो रख दिए कहीं बिठाकर, इस तशरीफ को उठाओ, थोड़ी मूवमेंट करो। और हाँ, खाने के बाद इमीडिएटली बाद आपको वॉक नहीं करनी है, ये गलत प्रैक्टिस है, इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया था। बल्कि खाने के बाद जो आपको एक काम करना है वो है वज्र आसन। 10 मिनट, 1 मिनट से शुरू कीजिए, 10 मिनट तक जाइए, वज्रासन में बैठिए, सारा खाना पचेगा, मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा आपका, weight loss होने लगेगा। और इस वज्रासन को करने के बाद 5-10 मिनट का ब्रेक लीजिए, उसके बाद चाहें तो वॉक पर जा सकते हैं, क्योंकि अब आपने अपने खाने को सेटल कर दिया है। अगर खाना खाते ही वॉक पर जाए जो हमारे पेट में है तो वो दिक्कत क्रिएट करता है। आयुर्वेदा के अकॉर्डिंगली ये मना है, लेकिन हाँ, वज्रासन करने के बाद या खाने के आधे घंटे के बाद अगर आप वॉक पर जाते हैं, जरूर जाइए, एक बहुत अच्छी प्रैक्टिस है। Last but not the least, मुझे पता है वीडियो लंबा हो गया है, लेकिन यार इतना कुछ आपके साथ बांटना होता है, रखना कुछ भी नहीं मन करता, मन करता कि सब कुछ शेयर कर दूं। तो लास्ट चीज को जरूर सुन करके जाइएगा कि ये बहुत जरूरी स्टेप है, ये है हमारी बॉडी का एक सफिशिएंट अमाउंट पर प्रोटीन को गेन करना। अगर हम प्रोटीन लेते हैं तो हमारी बॉडी जल्दी weight loss की तरफ जाती है, फैट लॉस की तरफ जाती है, हमारे मसल्स बिल्डअप होने शुरू हो जाते हैं और हमारी बॉडी एक प्रॉपर ऑप्टिमम अमाउंट पर एनर्जेटिकली ब्यूटीफुली चार्ज रहती है। और ये प्रोटीन के कुछ बहुत अच्छे सोर्स हैं, जिसमें से मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले चने बताए भुने हुए, दिन में 2 मुट्ठी भर करके चने जरूर खाइए। दूसरा, स्प्राउट्स खाइए, यानी दालों को अंकुरित करके खाइए। और अंकुरित करने के बाद जब आपको इनको खाना हो तो उससे पहले आप इनको स्टीम कर लीजिए हल्का सा, जिससे इनका डाइजेशन आपके पेट में बड़ा इजीली हो जाएगा और जो इससे प्रोटीन है वो आपकी बॉडी में अच्छे से एब्जॉर्ब होगा। इनको रूखा मत खाइए, इनके ऊपर कोशिश कीजिए हल्का सा सेंधा नमक आप डाल लो, कोशिश करो इसके अंदर प्याज और टमाटर काट के डाल लो, कोशिश करो हल्का सा नींबू, आहा, मेरे मुंह में भी पानी आ गया है, अभी शाम को खाता हूं। तो कोशिश करो हल्का सा नींबू इसके ऊपर डाल लो, अरे ये आपकी सारी क्रेविंग्स को खत्म कर देगा, खट्टा खाने की, मीठा खाने की, नमकीन खाने की, और ये जो आपको एनर्जी देगा बॉडी के अंदर, उसका कमाल ही है जी। और लास्ट में एक चीज आपको बताना चाहूंगा कि हर एक ह्यूमन बॉडी की एक रिक्वायरमेंट है कि उसको स्पेसिफिक कैलोरीज लेनी ही चाहिए। सपोज मेरी बॉडी को अगर 1500 या 2000 कैलोरी की रिक्वायरमेंट है और वो कैलोरी मैं नहीं ले रहा हूं तो मेरी बॉडी कभी भी weight loss नहीं कर रही है, मेरी बॉडी कमजोरी की तरफ जा रही है। यूट्यूब पर, गूगल पर, प्ले स्टोर पर बहुत सी ऐसी ऐप्स मिल जाएंगी जहां पर आप अपना वेट, अपना बॉडी हाइट सब कुछ डाल करके चेक कर सकते हैं कि आपको कितना कैलोरी इंटेक दिन में लेना है। उतना कैलोरी इंटेक लीजिए और कोशिश कीजिए कि वो कैलोरी इंटेक लो जिसमें आपको प्रोटीन भी मिले, जिसमें आपको थोड़े से कार्बोहाइड्रेट्स भी मिले, जिसमें आपको मिनरल्स और विटामिन्स भी मिले। अब आपने अगर एक रसगुल्ला खाया, उसमें कुछ नहीं मिला धेले का, लेकिन कैलोरी हो गई 300। सपोज कीजिए आपने 1500 कैलोरी दिन में खानी थी, उसमें से 300 तो आपने वो गुलाब जामुन या रसगुल्ला खा के पूरी कर ली। हमारी बॉडी लगातार कैलोरीज को कंज्यूम कर रही है, आप सांस ले रहे हैं तो भी ये कैलोरीज को कंज्यूम कर रही है। पर कोशिश कीजिए अगर आप एक्सेसिव कैलोरीज किसी दिन खा लेते हैं तो उनको बर्न आउट कीजिए। यानी अगर आपने 200 या 300 कैलोरीज फालतू खा ली, यानी एक समोसा आपने खाया जिसमें 250 कैलोरीज थी, तो कोशिश कीजिए कि उन 250 को बर्न कर दीजिए। उनको बर्न करने के लिए क्या करना पड़ेगा? 3 घंटे की वॉक कर सकते हो क्या? <laughs> नहीं कर सकते तो कोशिश करो कि वो समोसे की जगह वो जो, जो स्प्राउट्स मैंने बताए, जो अंकुरित जो दालें मैंने बताई, उनको अंकुरित करके खाओ, मजा भी आएगा, फ्राइड भी नहीं जाएगा और इतनी जिंदगी में भागदौड़ भी नहीं करनी पड़ेगी कि जो खा रहा है उसके बाद उसको <laughs> पचाने में ही इंसान 4 घंटे लगाता रहे। तो इसलिए कैलोरी इंटेक को जरूर ध्यान दीजिए और अगर आप एक्सेसिव कैलोरीज ले रहे हैं उनको बर्न कीजिए, अगर आप कम ले रहे हो तो कैलोरी जरूर लो। इनफैक्ट फैट की भी हमारी बॉडी को जरूरत है। कई लोग बोलते हैं फैट खाना छोड़ दो बिल्कुल। एक होता है गुड फैट, एक होता है बैड फैट। जैसे गुड फैट कौन सा है? जो नट्स हैं, जितने जितने भी नट्स हैं इन सब में गुड फैट होता है। तो अगर आप, और अगर आप कंज्यूम कर सकते हैं, मेहनत कर रहे हो, कोई भी शरीर से काम ले रहे हो, तो चाहे 10 चम्मच घी के खाओ गाय के, बहुत बढ़िया काम करेगा। लेकिन बैड फैट जो है, ये जितना आप मीठा खा रहे हैं, पैकेज्ड फूड्स खा रहे हैं, जितने जंक फूड खा रहे हैं, ये सब बैड फैट है, सारा बीमारी का घर है और कुछ भी नहीं है। तो उम्मीद करता हूं जी अगली बार जब आप वीडियो देखने आओगे तो 2 4 5 किलो छोड़ करके आओगे। <laughs> यानी उम्मीद करता हूं कि ये जो चीजें बताई हैं इनको जिंदगी में फॉलो भी करोगे यार। वीडियो पे वीडियो मत देखते रहा करो, फॉलो किया करो। इसलिए बोलता हूं वीडियो पे लाइक चाहे दो ना दो, लेकिन एक प्रॉमिस दे दिया करो कि जो बातें बता रहा हूं इसमें से कुछ ना कुछ किसी चीज को आप अपनी जिंदगी का पार्ट बनाओगे। कॉमेंट करके मुझे जरूर बताना क्या चीज आज आप आज से शुरू करने वाले हो और क्या चीज छोड़ने वाले हो, क्योंकि आपके कॉमेंट्स को हजारों लाखों लोग पढ़ते हैं। आप किसी के लिए इंस्पिरेशन बन सकते हो, प्रेरणा का स्रोत बन सकते हो अगर आप ये एक छोटा सा कमेंट ड्रॉप करते हो और बताते हो कि किस चीज से आपको बेनिफिट हुआ। इनमें से अगर आप कोई भी प्रैक्टिस कर रहे थे जो मैंने बताई और उससे आपको बेनिफिट हुआ हो तो भी कमेंट करके बताना यार। और जब weight loss होता है ना शरीर पे एक्सेसिव, यहाँ एक्सेसिव चर्बी नहीं होती, बॉडी बिल्कुल टोन्ड होती है, रिलैक्स्ड होती है, तो कपड़े डाले हुए भी जचते हैं, पर्सनैलिटी भी अच्छी लगती है, आप ब्यूटीफुल भी लगते हो, स्मार्ट भी लगते हो और बीमारियों से बचते हो। हाँ, वो भी एक बेनिफिट है।